गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी हिंदी की टीचर आज आपको पत्र लिखना बता रही हूँ। बच्चों, आपका विषय है पत्र लिखने का वर्तमान स्वास्थ्य संबंधी स्थिति को देखते हुए अपने मित्र को कोरोना महामारी से बचने के लिए और सावधानी बरतने हेतु पत्र। सबसे पहले बच्चों एक पत्र लिखने में सबसे पहले उपयोग में आता है, सबसे पहले हमें पता लिखना चाहिए। ये इस प्रकार से मैंने पता लिखा है, छः सौ इक्यानवे किशनपुर तिराहा, अलीगढ़। उसके बाद हम तारीख लिखते हैं, जो भी जिस दिन भी हम पत्र लिख रहे हैं उस दिन की तारीख यहाँ डालते हैं। तो मैंने आज लिखा है तो आज डाली है 18 जून 2021। अब अपने मित्र को लिख रहे हैं तो उसके लिए लिखिए प्रिय मित्र, आप किसी का भी नाम भी लिख सकते हैं। आशा करती हूँ कि तुम कुशल होंगी। आंटी अंकल कैसे हैं? जैसा कि आजकल कोरोना चल रहा है तो हम सभी को सावधानी रखने की बहुत आवश्यकता है। पत्र लिखने लिखते समय सबसे पहले किसी का भी हालचाल पूछते हैं कि वो कैसा है, कुशल से है या नहीं है, उसका परिवार कैसा है, ये सब हम एक पत्र में लिखते हैं। मैंने यह पत्र तुम्हें कोरोना के प्रति कुछ सावधानियाँ बताने हेतु लिखा है। फिर जिस लिए पत्र लिखा गया है उसके विषय में बताया जाता है। तो मैंने ये पत्र इसलिए लिखा है कि मुझे तुम्हें कुछ कोरोना के प्रति कुछ सावधानियाँ बरतने के लिए कह रही हूँ। मैं तुमसे यह कहना चाहती हूँ कि तुम स्वस्थ रहो, जब भी बाहर से आया करो तो हाथ धो धो और हमें लॉकडाउन का भी पालन करना चाहिए। इसमें आप यह भी लिख सकते हैं कि हम जब भी बाहर जाएं तो हमें मास्क का प्रयोग करना चाहिए। इस वायरस से काफ़ी लोगों को जान से हाथ धोना पड़ा है, इसलिए बचाव भी एकमात्र उपाय है। इस समय अपना और अपने परिवार की का ध्यान रखें। तुम्हारी प्रिय सखी या तुम्हारा प्रिय मित्र, जो भी नाम लिखना है अपना वो आप लिख सकते हैं। ये इस प्रकार से आपको बच्चों ये पत्र लिखना है। धन्यवाद।